नमस्कार दोस्तों, आप सभी को वर्ल्ड वेल्दी विद multibagger में स्वागत है। आप सभी को मैं आज एक कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस दिखाने जा रहा हूँ। आप देख सकते हैं इस कंपनी का नाम है Bharat Parenterals Ltd। ये कंपनी जो है फार्मास्यूटिकल फार्मूलेशन बनाती है और इसके डिफरेंट डिफरेंट जो है कंपनी के अलग अलग भिन्न भिन्न प्रोडक्ट हैं। आप देखिए यहाँ पर Bharat Parenterals Gujarat based company है और ये उन्नीस सौ बानवे में रमेश देसाई ने इसको स्टार्ट किया था। और ये कंपनी देखिए W H O G M P certified है और इस ये बहुत ही अच्छी कंपनी है। आप यहाँ देखिए कितने ग्रोइंग फास्ट, बहुत तेज़ी से ये ग्रो करती है company. Wide range of product है इसके पास, बहुत भिन्न भिन्न तरह के प्रोडक्ट हैं, बहुत सारे सर्टिफिकेशन भी मिले हुए हैं वर्ल्ड वाइड और रिसर्च बेस्ड कंपनी है। आप देख सकते हैं कितने सारे इसके प्रोडक्ट हैं अभी। और ये इसकी फैसिलिटीज़ के यहाँ पर आप फ़ोटोज़ को, तस्वीरों को देखिए किस प्रकार यहाँ पर आप देख रहे हैं कि डिफरेंट डिफरेंट मशीन्स जो है लगी हुई हैं कंपनी में R and D research and formulation में। तो ये बहुत अच्छी कंपनी है, बहुत अच्छा। आप इसके देखिए क्लाइंट्स को देखिए, इसके जो क्लाइंट्स हैं मैक्लॉइड्स है, यूएसबी है और बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट क्लाइंट्स हैं जो आप यहाँ से समझ सकते हैं। ठीक है, अभी चलते इसके फाइनेंशियल डेटा पे। आप देख रहे हैं कि भारत पेरेंटल जो है वो बिजनेस जो है फार्मास्यूटिकल, केमिकल और बायो बोटेनिकल प्रोडक्ट में है। कम मार्क, इसका मार्केट कैप ज़्यादा नहीं है, 212 करोड़ का मार्केट कैप है। प्राइस देखिए 370 हाई, चार सौ चौरानवे और 326 है लो। इसका पी देखिए जस्ट 9 की पी पे है। यूजुअली आप फार्मा कंपनी में इतने कम पी पे प्रोडक्ट नहीं देखते हैं। बुक वैल्यू जस्ट 280 है और अपने बुक वैल्यू से थोड़ा सा ही ऊपर चल रहा है। डिविडेंड कुछ नहीं, जो कि एक सकारात्मक बात है कि कभी कभी भी कंपनी जो है अच्छा रिटर्न देगी आपको निफ्टी से, क्योंकि डिविडेंड पे ही नहीं करती तो डिविडेंड का फ्लक्चुएशन तो होगा ही नहीं। अब देखिए यहाँ पर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय 20 का है, देखिए रिटर्न ऑन इक्विटी जो 15 का है, फेस वैल्यू 10 है और पेग रेशियो कितना, देखिए कितना अच्छा पेग रेशियो है जीरो दशमलव तीन छः, जो बताता है कि यहाँ से कभी भी ये अपवर्ड डायरेक्शन में जा सकता है। इक्विटी कैपिटल देखिए पाँच दशमलव सात तीन, जो बहुत कम इक्विटी कैपिटल दर्शाता है कि कंपनी का जो फंडामेंटल है, बैलेंस शीट है, बहुत सॉलिड है, वो अपनी इक्विटी कैपिटल को ज़्यादा डाइल्यूट नहीं करती है। करंट रेशियो देखिए किस प्रकार तीन दशमलव तीन दो है और इसका जो price to book value just एक दशमलव तीन दो है। और यहाँ देखिए ग्रोथ फैक्टर पाँच है। देखिए इस प्रकार के ग्रोथ फैक्टर बहुत कम कंपनियों में दिखता है, लेकिन ग्रोथ फैक्टर इसका पाँच है और प्रायोरिटी की सिक्स है। आप इस प्रकार देख सकते हैं कि डेट टू प्रॉफिट को जीरो दशमलव छः पाँच बहुत ही अच्छी अच्छी डेट प्रॉफिट मानी जाएगी। कंपनी के पास ज़्यादा कर्जा नहीं है, कर्जा है तो उसको जल्दी से पूरा कर रही है। अल्टमैन इसको देखिए चार दशमलव नौ आठ दर्शाता है कि कंपनी का जो बैलेंस शीट और फाइनेंशियल स्थिति बहुत अच्छी है। Number of equity share just पाँच जीरो दशमलव पाँच सात है। लेटेस्ट क्वार्टर में जो इसका ईपीएस हुआ था तेरह था और टोटल साल का जो है चालीस है। तो इस प्रकार देखिए कंपनी ने पूरे पूरे तरीके से, अब यहाँ पर देखेंगे आप इसके पूरे चार्ट को, एक साल का चार्ट में ज़्यादा रिटर्न नहीं है, लेकिन ये हमेशा एक फ्लैग पैटर्न की तरह कंपनी जो है काम करती है। अब देखिए यहाँ किस प्रकार एक कंपनी ने अच्छा सा अपना एक बताया है पैटर्न, जहाँ पर पचासवां और बीस दिन का जो दो सौ दिन का जो मूविंग एवरेज है दोनों मैच कर रहा है। यहाँ से कभी भी स्प्रुट ले सकती है कंपनी ऊपर की तरफ और ये आपको आसानी से पाँच सौ पाँच सौ रुपये क्रॉस करेगी, लेकिन इसके लिए आप अपने टेक्निकल एडवाइजर जरूर बात कर लें, ठीक है।
कंपनी क्या करती है? कंपनी वही काम करती है जो लॉरस, अजंता, एरिस, कैपलिन और अमृतांजन हेस्टर करती है। अब यहाँ देखिए किस प्रकार कंपनी का जो सेल्स है वो ग्रो कर रहा है। इस प्रकार देखिए कंपनी का 89 करोड़ था दिसंबर 2018 में, जो कि बढ़ के अभी भी अभी भी उतना ही चल रहा है, ज़्यादा ज़्यादा ग्रो नहीं किया है सेल्स। अभी भी 60 का ही इसका है, क्योंकि लॉकडाउन वगैरह कुछ तो हुआ था जिसकी वजह से इसके जो ग्रोथ ट्रेजेक्ट्री था उसमें थोड़ा कमी हुआ है। उसके बाद देखिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी सात करोड़ से अभी बढ़ के सीधे नौ करोड़, मार्जिन बढ़ाई है कंपनी ने बहुत ही क्वाइटली और शांत तरीके से अपने मार्जिन को इसने आठ परसेंट से सीधे सोलह परसेंट पे डबल कर लिया मार्जिन को, बहुत अच्छी बात है। और देखिए इंटरेस्ट तो कंपनी के ऊपर कुछ है ही नहीं, थोड़ा बहुत इंटरेस्ट बारह पंद्रह लाख रुपए का इंटरेस्ट है जो कि ज़्यादा इंपैक्ट नहीं करता है इसके पूरे बैलेंस शीट में। देखिए प्रॉफिट भी जो दस करोड़ से बढ़ के दस करोड़ पे अभी नेट प्रॉफिट जो अब यहाँ देखिए पाँच छः करोड़ से बढ़ के सीधे सात करोड़ पर हो गया, क्योंकि गवर्नमेंट ने भी बहुत सारे टैक्स कम कर दिए फार्मा प्रोडक्ट पे। अब यहाँ साल दर साल देखिए इसके ग्रोथ को 2016 में 124 करोड़ का सेल हुआ करता था, जो कि बढ़ के 211 पर हो चुका है। तो कंपनी का ग्रोथ भी अच्छा है। अब यह देखिए नेट प्रॉफिट भी छः करोड़ बढ़ से तेईस करोड़ हो गया। ओवरऑल कंपाउंडेड ग्रोथ तो आपको उतना ज़्यादा अच्छा नहीं दिखेगा, लेकिन रिटर्न ऑन इक्विटी के पाँच साल का अट्ठारह परसेंट है। इक्विटी कैपिटल सबसे सकारात्मक चीज़ क्या है कि कंपनी ने अपने इक्विटी कैपिटल कभी डाइल्यूट नहीं किया है, मैनेजमेंट सॉलिड है इसके बैलेंस शीट को। अब ये देखिए रिजर्व किस प्रकार कंपनी का इक्यावन से एक सौ चौवन करोड़ हो गया और बोरोइंग देखिए कितना ज़बरदस्त तरीके से कंपनी का कम हुआ है। उसके बाद थोड़ा बहुत बारह करोड़ बारह करोड़ के करीब बोरोइंग अभी भी है जो कंपनी पूरा कर सकती है। देखिए इन्वेस्टमेंट देखिए कंपनी ने तैंतालीस से तीस करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, लेकिन इसके अदर असेट को देखेंगे तो आप देखेंगे कैश जस्ट दो करोड़ का है। थोड़ा यही कारण है कि इसके शेयर जो है ज़्यादा मूव नहीं कर रही है, लेकिन जिस दिन ये अपना कैश ज़्यादा मेंटेन करने लगी उस दिन ये शेयर भी मूव करेगा बहुत तेज़ी से, देखिएगा। इन्वेंट्री देखिए कंपनी ने किस प्रकार ज़्यादा कर लिया है और यहाँ पर देखिए इसका ट्रेड रिसीवेबल भी देखिए छिहत्तर करोड़ तो इसको मार्केट से आना आना है केवल, बाकी बहुत ही अच्छी बात है। अब यहाँ देखिए कैश किस प्रकार कंपनी ने कैश मेंटेन किया है, डेटर डेज देखिए इसका तो इंप्रूव हुआ है, इन्वेंट्री डेज भी देखिए किस प्रकार इंप्रूव डेज सब कुछ इंप्रूव हुआ है। Conversion cash cash conversion cycle जो है वो केवल 111 है और यहाँ पर देखिए वर्किंग कैपिटल डेज जो है वो भी बढ़ के 112 हो चुका है। प्रमोटर का होल्डिंग देखिए कितना इंटैक्ट है, कितना बिलीव करती है प्रमोटर इस पूरे कंपनी में। केवल एक Desai share and private limited उनके पास सैंतालीस परसेंट शेयर, ओवरऑल चौहत्तर परसेंट इंटैक्ट होल्डिंग है प्रमोटर का, और पब्लिक भी 25 परसेंट होल्ड करती है। देखिए किस प्रकार इसके पूरे डेटा है। सो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत लाभदायक होगा। अपने सलाहकार से बात करने के बाद ही इन्वेस्टमेंट करें। आपका।